नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कोरोना वायरस को लेकर दो सहेलियों के मध्य का संवाद लिखिए या फिर कोरोना वायरस को लेकर संवाद लिखिए। इससे संबंधित प्रश्न मध्य प्रदेश की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में तथा सीबीएसई की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इसलिए आपको ये वीडियो ध्यानपूर्वक देखना चाहिए। इसमें दो सहेलियां हैं। पहली सहेली का नाम है सुमन और दूसरी सहेली का नाम है सीमा। तो सुमन कहती है सीमा से, अरे तुझे पता है पूरे देश में कोविड 19 फैला हुआ है, यानी कोविड 19 फैला हुआ है। सीमा कहती है, हाँ, ये बीमारी तो एक भुजंग की भांति है, मतलब एक सांप की भांति है, जो लाखों लोगों को निरंतर डस रही है। ये सही कर दिया मैंने, रही है दोस्तों, ये डस रही है। सुमन कहती है, इस बीमारी ने तो कई लोगों को बेघर कर दिया तथा कई को अनाथ। सीमा कहती है, हमें इस बीमारी से बच के, बचने के लिए सरकार के नियमों का पालन करना चाहिए। सुमन कहती है, सरकार के क्या-क्या निर्देश हैं? सीमा कहती है, तुझे नहीं पता, जैसे दो गज की दूरी, मास्क है जरूरी, ज्यादा भीड़ वाले इलाकों से दूर रहो, टीकाकरण आदि। सुमन कहती है, हाँ, इनसे तो हमारा ही फायदा होगा। सीमा कहती है, कोरोना के टीके को लेकर कुछ लोग भ्रम भी फैला रहे हैं, हम सभी को टीका लगवाना चाहिए। देख, मुझे तो दोनों डोज लग चुके, यानी कोरोना के दोनों टीके मुझे लग चुके हैं। सुमन कहती है इसकी बात सुनकर, सीमा की बात सुनकर, पहले मुझे भी टीके से डर लग रहा था, पर तेरी बातों से मुझ में जोश आ गया है, अब मैं भी टीका लगवाऊंगी। उम्मीद है आज का वीडियो आपको समझ में आया होगा, पसंद भी आया होगा। अपनी उत्तर पुस्तिकाओं में इसी प्रकार से आप कोरोना वायरस का संवाद लिखकर आइएगा। धन्यवाद दोस्तों। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें व सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।